Hello friends, welcome to my channel. आज मैं आपके लिए Kathi Roll की रेसिपी लेकर आई हूँ। इसे हमने आलू के फिलिंग से बनाया है, लेकिन जो नॉर्मल आलू हम पराठे में या फिर सैंडविच में खाते हैं वैसी फिलिंग नहीं, इसमें हमने बहुत ही डिफरेंट फ्लेवर्स का यूज़ किया है और ये खाने में बहुत ही अच्छा लगता है। इसे आप बच्चों को टिफ़िन में, हस्बैंड को breakfast में या फिर आप अपने फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ अगर गैदरिंग कर रहे हैं तो उसमें भी आप इसे बनाकर इंजॉय कर सकते हैं। ये बहुत ही अच्छे लगते हैं खाने में। तो चलिए शुरू करते हैं इसे बनाना। तो सबसे पहले पैन में हम Dry Coconut को रोस्ट करेंगे, जो सूखा नारियल होता है उसे मैंने ग्रेट कर लिया है और ये हाफ कप है। तो हमें इसे ग्रेटर से ग्रेट करना है और इसे रोस्ट करना है जब तक कि ये लाइट गोल्डन कलर के नहीं हो जाते, और फ्लेम को हमें यहाँ पे लो ही रखना है। तो देखिए यहाँ पर Coconut का कलर चेंज हो चुका है, ये लाइट गोल्डन हो गया है और अब हम इसे एक बाउल में निकाल लेंगे। साथ ही इसी पैन में हम वन टेबलस्पून साबुत धनिया भी रोस्ट कर लेंगे। तो इसे पहले कुछ सेकंड के लिए रोस्ट करेंगे। फ्लेम को यहाँ पे लो ही रखना है। और इसी के साथ में साबुत जो मिर्च आती है ना, लाल मिर्च, वो भी हम इसके साथ रोस्ट करेंगे। तो मैंने इसके बीज निकाल लिए हैं क्योंकि वो ज़्यादा स्पाइसी हो जाते हैं। अगर आप ज़्यादा स्पाइसी पसंद करते हैं तो आप इसके बीज नहीं निकालें। इन दोनों को एक साथ रोस्ट कर लेंगे एक मिनट के लिए। तो यहाँ पर हमारे मसाले रोस्ट हो चुके हैं, इसे हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। मसाले हमारे रोस्ट हो गए हैं। इसी के साथ में हम कुकर में थोड़ा सा पानी डालकर दो आलू को भी बॉईल कर लेंगे। तो यहाँ पर हमें आलू बड़े लेने हैं और इसे 90% कुक करना है। तो यहाँ पर मैं इसमें दो विसल और इसे करीबन 10 मिनट के लिए लो फ्लेम पे रख दूँगी ताकि ये अच्छे से पक जाएँ। यहाँ पर हमें आलूओं को एकदम सॉफ्ट नहीं करना, हमें इसका भरता नहीं बनाना है क्योंकि हम इसे थोड़ा सा अवन में भी कुक करेंगे। तो इसे इतना आपको पकाना है कि ये अपनी शेप होल्ड कर सके। चलिए यहाँ पर आलू को पकने देते हैं। मसाले भी ठंडे हो चुके हैं, इसे हम ग्राइंड कर लेते हैं। पहले हम इसमें Coconut डाल देंगे, साथ ही में जो हमने ड्राई स्पाइसेस रोस्ट किए थे वो डाल देंगे, थोड़ी सी हल्दी डाल देंगे और इन तीनों को अच्छे से पीस कर इसका पाउडर बना लेंगे। देखिए यहाँ पर हमारा मसाला भी पिस चुका है, हमें इसे एकदम बारीक पीसना है। मैं आपको दिखा देती हूँ। ये देखिए, हम इसे Marination में यूज़ करेंगे तो ये जितना बारीक होगा उतना ये अच्छे से कोट होगा। तो चलिए अब आलू भी चेक कर लेते हैं। ये देखिए आलू भी हमारे अच्छे से बॉईल हो चुके हैं। मैंने इसे इतना पकाया है कि अपनी शेप होल्ड कर सकें और अब हम इसके पीसेस कट कर लेंगे। तो देखिए मैंने इसको स्क्वायर पीसेस में इसे कट कर लिया है। इसे हमें स्क्वायर में कट करना है ताकि जब हम इसे स्क्वायर में इंसर्ट करें तो ये अच्छे से इंसर्ट हो जाए। ये देखिए थिकनेस आप देख सकते हैं, इतनी थिकनेस हमें इसकी रखनी है। तो चलिए अब Marination तैयार करते हैं।
बाउल में हमने जो मसाला अभी पीसा था वो डाल देंगे। साथ ही में टू टीस्पून बेसन और वन टेबलस्पून जिंजर पेस्ट और नमक स्वाद अनुसार। इन सारी चीज़ों को एक बार अच्छे से मिला लेंगे। तो देखिए यहाँ पर सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो गई हैं और अब हम इसमें 6 टेबलस्पून दही डाल देंगे। दही ज़्यादा खट्टा नहीं होना चाहिए और 2 टेबलस्पून Oil. आप यहाँ पे मस्टर्ड Oil भी यूज़ कर सकते हैं और इन सबको एक बार अच्छे से हम मिला लेंगे। तो यहाँ पर हमें खट्टा दही इसलिए यूज़ नहीं करना क्योंकि हम इसमें Coconut का यूज़ कर रहे हैं। अगर आप खट्टा दही लेंगे तो Coconut का फ्लेवर दब जाएगा। और इसी के साथ में हम 1 टेबलस्पून Lemon Juice भी डाल देंगे। मैं स्टार्टिंग में भूल गई थी, लेकिन आप सारी चीज़ें शुरुआत में ही डालें और इन सबको एक बार फिर से मिला लेंगे। तो देखिए बैटर हमारा यहाँ पे रेडी है। इसमें अब हम अपने आलू डाल देंगे और इसी के साथ में मैंने कुछ प्याज और शिमला मिर्च को भी कट कर लिया है, ये देखिए। और इन दोनों को भी हम इसी के साथ डाल के इन सबको अच्छे से मैरिनेट कर लेंगे। तो देखिए यहाँ पर सारी चीज़ें अच्छे से मैरिनेट हो गई हैं और अब हम इसे आधे घंटे के लिए रेस्ट के लिए छोड़ देंगे और तब तक हम अपना आटा लगा लेते हैं। हम हाफ कप आटा ले लेंगे, गेहूँ का आटा, और साथ ही में 1/4 कप मैदा। जनरली इक्वल रेशियो होता है, लेकिन हम आटा ज़्यादा यूज़ कर रहे हैं। नमक डाल देंगे स्वाद अनुसार और 1 टेबलस्पून Oil. आप यहाँ पे घी का भी यूज़ कर सकते हैं। एक बार इन सबको अच्छे से मिला लेंगे और अब हम यहाँ पे गुनगुना पानी लेंगे और इसका सेमी सॉफ्ट Dough तैयार कर लेंगे। ना ज़्यादा गर्म ना ज़्यादा ठंडा, एकदम lukewarm हमें यूज़ करना है और इसका सेमी सॉफ्ट Dough लगाना है। यहाँ पर Dough लग चुका है। इसमें हम थोड़ा सा Oil लगाकर इसे एक बार फिर से नीट कर लेंगे और अब हम इसे ढक कर 10 से 15 मिनट के लिए रेस्ट के लिए छोड़ देंगे। तो देखिए यहाँ पर इसे Marination को भी आधा घंटा हो चुका है। सारी सब्जियाँ अच्छे से मैरिनेट हो चुकी हैं और अब हम इसे स्क्यूअर पे लगाएंगे। तो मैंने इन स्क्यूअर्स को आधे घंटे पहले पानी में डाल के रखा था। जो हम Kathi की बात कर रहे हैं इसे ही Kathi बोलते हैं और अब हम Kathi पे अपनी सब्जियाँ लगाएंगे। तो सबसे पहले मैं नीचे प्याज लगा रही हूँ, उसके बाद शिमला मिर्च और फिर अपना आलू, और इसी तरीके से हम अपनी सब्जियों को रिपीट करेंगे।
बहुत ही हल्के हाथ से आलू को लगाना है क्योंकि आलू ऑलरेडी हमारे सॉफ्ट हो चुके हैं, तो ज़्यादा अगर हम इसे प्रेस करेंगे तो ये हो सकता है टूट जाए। तो देखिए यहाँ पर हमारी Kathi एकदम तैयार है और इसी तरीके से हम बाकी सारी काठियाँ भी तैयार कर लेंगे। और अब हम इसे ग्रिल करेंगे। तो अवन में ग्रिल का ऑप्शन होता है, उसे हमें प्रेस करना है और इसे 12 से 15 मिनट के लिए ग्रिल करना है। बीच में सात मिनट बाद हमें इसे फ्लिप करना है और दोनों तरफ से इसे इवनली 12 से 15 मिनट के लिए हमें इसे ग्रिल करना है। को भी रेस्ट किए हुए 15 से 20 मिनट हो चुके हैं और अब हम इसे भी नीट करेंगे करीबन पाँच से सात मिनट के लिए। तो स्ट्रेच एंड फोल्ड मेथड से हम इसे पाँच से सात मिनट के लिए अच्छे से एक बार नीट कर लेंगे ताकि इसमें ग्लूटेन अच्छे से डेवलप हो जाए और जब हम इसे रोल करें तो ये बहुत अच्छे से रोल हो। ये डो हमारा यहाँ पे रेडी है और अब हम इसे पोर्शंस में डिवाइड कर लेंगे। तो इतने डो से आप तीन पराठे बना सकते हैं। तो हम इसको तीन पोर्शन में पहले डिवाइड कर लेंगे। अब इसे बेलना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम नीचे फ्लावर डस्ट कर लेंगे प्लेटफॉर्म पे और इसे रोल करेंगे। इसे मैं एकदम पतला नहीं रोल कर रही हूँ क्योंकि मैं अपने बच्चों के लिए बना रही हूँ, तो मैं रोटी को हल्का सा थिक रखूँगी क्योंकि इसमें स्टफिंग भी जानी है। ज़्यादा पतली होगी तो स्टफिंग ये होल्ड नहीं कर पाएगी और हम Lachcha paratha बना रहे हैं तो इसके लिए थोड़ी सी थिकनेस हम इसकी मोटी रखेंगे, एकदम पतली नहीं। और मैं इसे मीडियम साइज़ की बना रही हूँ। अगर आप बड़ों के लिए बना रहे हैं तो आप रोटी को बड़ा भी कर सकते हैं, लेकिन मैं बच्चों के लिए बना रही हूँ तो मैं इसका साइज़ छोटा ही रखूँगी। और अब हम रोटी के ऊपर थोड़ा सा Oil लगाकर इसको पूरे रोटी पे स्प्रेड कर देंगे और साथ ही में थोड़ा सा सूखा आटा, ताकि जब हम इसे फोल्ड करें तो ये आपस में चिपके नहीं। तो देखिए कुछ इस तरीके से हमें रोटी को फोल्ड करना है, एक तरफ पीछे से, फिर आगे से, पीछे से, आगे से। ये देखिए।
इस तरीके से। और अब हम इसे सीधा करके इसे फोल्ड कर लेंगे। ये देखिए, एक कोने से हमें इसे अंदर की तरफ रोल करना है और जो लास्ट का पोर्शन है उसे स्ट्रेच करके नीचे की तरफ डालना है। ये देखिए, ऐसे स्टिक कर देना है। और अब हम इसे थोड़ा सा प्रेस करेंगे हाथों से और रोलिंग पिन से इसे रोल कर लेंगे। रोल हो चुका है और अब हम इसे तवे पे फ्राई करेंगे। यहाँ पर तवा भी हमारा गरम है और अब हम इसे फ्राई करेंगे। तो फ्लेम को यहाँ पे मीडियम कर लेंगे ताकि ये धीरे-धीरे अच्छे से पके और इसकी परतें भी थोड़ी खोलें। तो यहाँ पर रोटी हमारी एक तरफ से अच्छे से सिक चुकी है और अब हम घी लगाकर इसे अच्छे से फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पर पराठे भी हमारे तैयार हो चुके हैं। आइए अब Kathi का स्टेटस चेक कर लेते हैं और फिर इसके Kathi Roll बनाना शुरू करते हैं। देखिए पंद्रह मिनट हो चुके हैं और हमारी vegetables भी अच्छे से ग्रिल हो चुकी हैं। तो चलिए अब फाइनली Kathi Roll बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पर हम एक Lachcha paratha लेंगे, उसके ऊपर हम Green chutney लगा देंगे। ये होममेड Green chutney है, तो इसे सबसे पहले हम नीचे लगा देंगे और इसके ऊपर जो अभी हमने vegetables को ग्रिल किया है उसे रख देंगे। तो एक कॉर्नर पे हम अपनी vegetables को रखेंगे। इसी के साथ में थोड़ा सा बारीक कटा हुआ प्याज और हरी मिर्च। तो मैं यहाँ पे मोटी वाली मिर्च डाल रही हूँ जो ज़्यादा तीखी नहीं होती। थोड़ी सी Ketchup और थोड़ा सा Lemon juice. और अब हम इसे रोल करेंगे। तो सारी चीज़ों को एक कॉर्नर पे करके हम इसे रोल करेंगे।
ये देखिए, कुछ इस तरीके से आगे से थोड़ा सा दबाते हुए हमें इसे रोल करना है। और अब हम देखिए इतना सा फॉइल पेपर लेंगे, ये सबके घर में होता है, और इसे रोटी के नीचे वाले हिस्से की तरफ रख के इसको साथ में इसके फोल्ड कर देंगे ताकि जो रोल है हमारा वो खुले नहीं। तो जब आप बच्चों को दें तो इसे ऐसे रैप करके दें ताकि वो इसे ईजीली पकड़ के खा सकें। और नीचे से हम इसे अंदर की तरफ टक कर देंगे ताकि ये खुले नहीं। तो देखा आपने कितना इजी है इसे बनाना। तो देखिए तैयार है हमारे यहाँ पे सारे रोल। तो आप इसको एक बार घर पे ज़रूर ट्राई करिएगा। इसमें कोकोनट का बहुत अच्छा फ्लेवर आता है और आलू तो सबके ही फेवरेट होते हैं। तो ये रोल एक तरीके से कंप्लीट मील है। आप इसे हस्बैंड को, बच्चों को, सबको घर में बनाकर दे सकते हैं, सबको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएंगे। तो एक बार आप इस रेसिपी को घर पर ज़रूर ट्राई करिएगा और मुझे बताइएगा ज़रूर कि आपको ये कैसी लगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you, bye bye.